नहीं, मैं bsp की टोपी नहीं लगा सकता क्योंकि वो पूरी विचारों से हट गई है। तो S C S T O B C तो बेचारे पिस जाएँगे, पहले से पिसते आ रहे हैं। देखिए, बिना मुस्लिमों के तो न सपा ऊपर आई, न बसपा ऊपर आई, न congress, जिनका मुस्लिमों ने साथ छोड़ा वही नीचे डूब गई और ख़त्म हो गई। बहुजन हिताय बहुजन सुखाय पर काम कर रही है, ये मैं आपको जानकारी दे दूं, क्योंकि बहुजन पार्टी ख़त्म नहीं हुई है। बहुजन पार्टी बहुत ज़बरदस्त तरीके से अपने पैर जमा करके खड़ी हुई है। बहुजन मुक्ति पार्टी आई है और बहुजनों को मुक्ति दिलाने का एक संघर्ष और एक काम कर, किया जा रहा है। मेरा नाम राजुद्दीन गादरे, बहुजन मुक्ति पार्टी से प्रदेश उपाध्यक्ष। देखिए, बहुजन मुक्ति पार्टी किसी का वोट नहीं काटती है। बहुजन मुक्ति पार्टी जड़ों में जाकर के, समाज में जाकर के अपना वर्क कर रही है और अपना वर्क करके लोगों को सच्ची राह दिखा रही है और इस सच्ची राह से ही हमारे देश का उत्थान होगा, इस देश का सुधार होगा, वरना हमारा देश गारत हो गया है। संविधान और लोकतंत्र पूरी तरीके से खतरे में है। आज यदि अपने देश को बचाना है तो मैं सभी से आह्वान करता हूं कि बहुजन मुक्ति पार्टी का साथ सहयोग दें, तभी जाकर के हमारा देश और लोकतंत्र बचेगा। क्योंकि जनता, देखिए, लोकतंत्र जनता के लिए, जनता के द्वारा और जनता के लिए होता है, लेकिन आज जनता की वाट लगा दी जा रही है और एक मिशन कर दिया गया कि निजीकरण करो, लोगों में एक विचारधारा घुसा रही है। हमारी जो बामसेफ संगठन है, मैं उस विचारधारी को मानता हूँ। सोए हुए नहीं है, आप लोगों का साथ सहयोग चाहिए। देखिए, मीडिया का सबसे बड़ा रोल होता है। आज यदि मीडिया किसका षड्यंत्रकारियों का साथ दे रही है, लेकिन आज यूट्यूब चैनल हो या छोटे चैनल हो, बहुजन के चैनल हो, वो पूरी तरीके से लगे हुए हैं और साथ और सहयोग दे रहे हैं। हम
पार्टियों में आ जाते हैं, उसके बाद तो आप दलितों को भूल जाते हैं।
नहीं नहीं,
हॉल में आप एक सभा जोड़ लेते हैं।
देखिए, हम दल अभी मेरा वर्क यदि आप करके देखेंगे या मेरे बारे में आप जानकारी करेंगे, हम लोग ज़मीन से जुड़ करके मेहनत कर रहे हैं। एक यदि हमारे व्यक्ति को हमारे बहुजन समाज के कुछ हो जाता है, हम उसके घर तक जाते हैं। यदि उसको गलत षड्यंत्रकारियों ने फंसा दिया तो हम लोग उसके लिए पूरी तरीके से लड़ाई लड़ रहे हैं। देखिए, ये जो बसपा को ख़त्म करने की बात कर रहे हैं वो सब गलत है। बसपा को ख़त्म नहीं करना किसी को भी। यदि कोई अपना वर्क कर रहा है, वो जनता अपना आप चुनेगी उसको, जनता के ऊपर छोड़ना चाहिए। जनता को यदि बहुत बेहतर काम लगेगा वो उसको चुनेगी। लेकिन यदि कोई भी षड्यंत्र, वो षड्यंत्र कार्यों में कहूँगा मैं, यदि वो बसपा को ख़त्म करने की बात करता है, मिशन के ऊपर काम कीजिए, मिशन को चलाइए, बहुजनों के लिए काम करिए, बहुजन हिताय बहुजन सुखाय की नीति अपनाइए। नहीं, मैं bsp की टोपी नहीं लगा सकता क्योंकि वो पूरी विचारों से हट गई है। अभी अभी भाई साहब एक दूध का गिलास ले लो और उसमें एक जो है ना सुई के नोक बराबर जहर घुसा दो, क्या वो पिएगा तो वो मरेगा या जिंदा रहेगा?
और यदि इस तरीके से आप कह रहे हैं ना कि उन्होंने एक ही सवर्ण को ले लिया, एक ही जहर जरा सा नोक बराबर ही बराबर बहुत कुछ होता है। नहीं बहुज, मैं बहन जी का तो आलोचना ही नहीं कर रहा हूँ। बहन जी की आलोचना ना बसपा की आलोचना, हम किसी की आलोचना नहीं कर रहे हैं। अपना आलोचना मत कीजिए किसी का, आप अपना वर्क कीजिए। बहुजन मुक्ति पार्टी अपना वर्क कर रही है, अपने दम पर चल रही है, और यदि साथ सहयोग आप लोगों का रहेगा तो बहुजनों का हंड्रेड परसेंट राज आएगा। उत्तर प्रदेश इसलिए आता है कि उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा क्षेत्रफल है और सबसे बड़ा वहाँ पर एक राजनीतिक। मैं मेरठ से होता हूँ, मेरठ से आता हूँ और मेरा नाम राजुद्दीन गादरे है और गादरे का मतलब है गदर मचाने वाला, क्रांति लाने वाला, आंदोलनकारी। तो मैं मेरठ का धरती पर हूँ और वहीं से जो है हमेशा आज़ादी की लड़ाई लड़ी गई है और वहीं से क्रांति उठी है। देखिए अभी यदि हम पिछली देखिए यदि आप पीछे की भावना देखेंगे उत्तर प्रदेश की, मैं उसी गुट को छोड़ करके आज वी एल मातंग साहब जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, आज उन्हीं के साथ में हूँ और उन्हीं के लिए हम लोग काम कर रहे हैं साथ में, क्योंकि उन्होंने जो नीति और रणनीति बनाई थी वो कोई फेल करने वाला नहीं था। लेकिन कुछ षड्यंत्रकारी या हमारे माननीय वामन मेश्राम साहब को ही मान लीजिए, वो खुद को या अपनी मैडम को आगे करने का उन्होंने एक षड्यंत्र रचा और उसी से हम लोग नीचे आ गए। नहीं तो बहुजन मुक्ति पार्टी पूरी तरीके से ऊपर थी। माननीय हजरत मौलाना सज्जाद नोमानी साहब ने अखिलेश जी से चालीस सीटें तय करी थी, लेकिन उसमें अहंकार घुस गया वामन मेश्राम जी का और वो अहंकार हमें लेकर के डूब गया। और नहीं तो बहुजनों का आज पूरी तरीके से राज होता नहीं, ये बिल्कुल नहीं कह सकते। देखिए जब वो अपने मिशन से हट गई तो बहुजन कहाँ से आएगा। फिर मुस्लिम समाज को ले लीजिए, मुस्लिम समाज हमेशा क्रांतिकारी रहा, लेकिन क्रांतिकारी को दबाने का षड्यंत्र इस देश में रचा जा रहा है, इस सरकार में रचा जा रहा है। तो S C S T O B C तो बेचारे पिस जाएंगे, पहले से पिसते आ रहे हैं, तीन चार हजार साल से पिसे हुए आ रहे हैं। और कभी भी जो लड़ाई लड़ी है, एकता की लड़ाई लड़ी, हमारी महा बहनों की जो है छाती धकने का अधिकार भी माननीय टीपू सुल्तान जी ने पूरी तरीके से दिलाया था। और यहाँ यदि देखेंगे ये षड्यंत्रकारी औरंगजेब की बात करते हैं, अरे औरंगजेब ने तो समानता के लिए बात की है, अपने बाप के जो जनता का पैसा था वो नष्ट कर रहे थे उसको भी जेल में डाल दिया था, उसको जेल में डाल करके और पूरी जनता के लिए, जनता के लिए समर्पित थे। अपनी टोपी बुन करके, टोपी बना करके अपना रोटी रोजी खाया करते थे, वो हलाल की कमाई खाया करते थे। आज जो ये बहुजनों को जो सवर्ण जगह दे रहे हैं, ये एक बहुत बड़ा षड्यंत्र है कि ये लालच दो और इन्हें अपने जाल में फंसाओ और अपने साइन कराओ और ख़त्म करो एक तिरपा, और वही हो रहा है पूरी तरीके से। आज एक सौ इकतीस एससी समाज के हमारे सांसद हैं, तो एक सौ इकतीस सांसद क्या वो अपने समाज की आवाज़ उठा रहे हैं? उनको लालच दे दिया जा रहा है कि ये ऐसो आराम है बेटा, यदि ये लोग ले लोगे आप लोग तो ठीक है, सुखी रहोगे, वरना जेल में जाओ, ईडी और सीडी का मुंह देखो और उसका जवाब दो। देखिए, बिना मुस्लिमों के तो ना सपा ऊपर आई, ना बसपा ऊपर आई, ना congress, जिनका मुस्लिमों ने साथ छोड़ा वही नीचे डूब गई और ख़त्म हो गई। और वही है आज S C S T O B C minorities, यानी मुस्लिम कहीं अलग से नहीं आया, S C S T O B C minorities से ही कन्वर्ट हुआ है। समता, समानता, मसावाद, न्याय, बंधुता और स्वतंत्रता पर आधारित इस्लाम मजहब और हमारा भारतीय संविधान। बाबा भीमराव अंबेडकर साहब वो हस्ती हैं जिन्होंने हजरत किसका, हजरत मोहम्मद साहब का फॉलोवर हैं, उन्होंने पूरी तरीके से करके दिखा दिया कि इस्लाम मजहब इस तरीके से चला जाता है।
सर सर आ, सर एक आखिरी
आपने कहा था कि पैदा होने से मरते दम तक तालीम हासिल करो, इल्म हासिल करो, और बाबा साहब ने वो करके दिखा दिया। पूरे वर्ल्ड में 14 से 16 डिग्री हासिल की।
सर एक आखिरी सवाल, अभी ये बहुजन मुक्ति पार्टी है, बसपा है, आजाद समाज पार्टी है, सिर्फ आप पार्टियों में सिमट कर रह गए या वाकई में बहुजन समाज और दलितों के लिए काम?
नहीं, देखिए, हम लोग पार्टियों में सिमट करके नहीं रहे हैं। हमारी जड़ जो चल रही है वो बामसेफ संगठन की विचारधारा पर चल रही है। बामसेफ जो संगठन है वो पूरी तरीके से जड़ बनाने पर काम कर रहा है।
नहीं, सबको पार्टी पार्टी की लगी है कि पार्टी ये पार्टी बन जाए, वो पार्टी बन जाए।
नहीं, किसी को पार्टी की नहीं लगी है। मैं देखिए इस विचारधारा पर यहाँ बहुजन मुक्ति पार्टी में हूँ, वरना तो आज बहुत सारी पार्टियाँ आप लोगों के बीच में हैं और मैं भी उन पार्टियों में जा सकता था। क्यों नहीं गया? क्योंकि एक विचारधारा का काम होता है, एक लोकतंत्र का काम होता है, एक भारतीय संविधान का काम होता है। तो ये बहुजन मुक्ति पार्टी कर रही है और उसी के ऊपर है।